नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ आँखों की समस्या का घरेलू उपचार। जलन हो, सूजन हो, दर्द और आँखों का लाल होना। दोस्तों, आपको हम बता दें कि ज़्यादा देर मोबाइल चलाते रहना, आँखों का पलक न झपकाना, धुआँ लग जाना, धूल मिट्टी पड़ जाना, जिसके कारण जलन, सूजन, दर्द और आँखों का लाल होना स्वाभाविक है। इसके घरेलू उपचार क्या हैं, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आँखों की समस्या का घरेलू उपचार क्या है। आजकल ज़्यादातर लोग आँखों की समस्या से परेशान रहते हैं। आँखों में जलन होना, पानी आना और आँखों में सूजन आना आम बात हो गई है। हमारी आँखें बेहद संवेदनशील होती है, इसलिए आँखों को लेकर हुई एक छोटी सी लापरवाही भी खतरनाक साबित हो सकती है। आँखों में जलन होने पर कई लक्षण देखने को मिलते हैं। आँखों से पानी आना, खुजली होना, सूजन आना, आँखों में ज़्यादा दबाव पड़ना और आँखों में दर्द होना आदि। लेकिन क्या आप जानते हैं, आँखों में जलन की समस्या को दूर करने के कई घरेलू उपाय हैं, जिसका उपयोग कर आप आँखों में होने वाली जलन की समस्या को दूर कर सकते हैं। आँखों में जलन के कारण देखिए क्या क्या होते हैं। पर्यावरण कारक यानी कि पर्यावरण प्रदूषण आँखों में जलन होने का सबसे आम कारण है। वायु प्रदूषण के कारण कई बीमारियाँ उत्पन्न होती है, जैसे सांस लेने में समस्या होना, त्वचा विकार और आँखों में गहरा दुष्प्रभाव पड़ना आदि। हवा में फैली जहरीली और रसायन गैस आँखों को प्रभावित करती है, जिसके चलते आँखों में निरंतर जलन बनी रह सकती है। देखिए, थकान थकान के कारण भी आँखों में जलन की समस्या पैदा हो सकती है। अत्यधिक काम करने के बाद शरीर के साथ आँखें भी थक जाती है, जिस कारण आँखों पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ने लगता है, जो आँखों में दर्द और जलन का कारण बन सकता है। कंप्यूटर और मोबाइल का अत्यधिक इस्तेमाल। यदि आप बहुत देर तक कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठकर काम करते हैं या अधिक देर तक मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, तो इसके अलावा अधिक देर टीवी देखते हैं तो उतनी ही आपकी पलकें कम झपकती है, जिस कारण आंखों में अत्यधिक दबाव पड़ता है, जो आंखों की रोशनी को प्रभावित करने के साथ आंखों में दर्द, जलन, खुजली का कारण बनता है। दवाओं का साइड इफ़ेक्ट। कुछ विशेष प्रकार की दवाओं का साइड इफ़ेक्ट आंखों में जलन का कारण बन सकता है। इसके अलावा नींद का पूरा न होना भी आंखों में जलन का कारण बन सकता है। आंखों के रोग और अन्य संक्रमण होना। दोस्तों, आपको हम इसका घरेलू उपाय भी बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखें। आँख में चोट लगना या आँखों से जुड़े कई रोग भी आंखों में जलन का कारण बन सकते हैं। इसके अलावा बैक्टीरिया और वायरस संक्रमण के कारण भी आंखों में जलन हो सकती है। कई बार यौन संचारित बीमारियों के चलते भी आंखों में जलन की समस्या पैदा हो सकती है। आंखों में जलन होने के अन्य कारण। आंखों में जलन होने के और भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे ज़्यादा गर्मी होना, सूर्य की किरणों के सीधे संपर्क में आना, स्विमिंग पूल के क्लोरीन युक्त पानी में नहाना, शैम्पू और साबुन का आंखों में चला जाना, कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करना आदि आंखों में जलन का कारण बन सकते हैं। अब देखिए इसे हम कैसे बचा सकते हैं जलन की समस्या से। सफ़र के दौरान ज़्यादा धूल कण और सूर्य की तेज़ किरणों से बचने के लिए चश्मे का इस्तेमाल करें। विटामिन सी युक्त फल और सब्जियों की अपनी डाइट में शामिल करें। कई घंटों तक कंप्यूटर के सामने बैठने से बचें। भोजन में हरी सब्जियों का शामिल करें। दिन में कई बार आंखों को ठंडे पानी से धोते रहें। मोबाइल का अधिक देर तक इस्तेमाल करने से बचें। ऐसी तेज़ रोशनी वाली लाइट से दूर रहें जो आंखों को प्रभावित करती है। कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करने से बचें। आंखों की जलन को दूर करने के घरेलू उपाय। अब देखिए, ठंडा पानी। आंखों को ठंडे पानी से दिन में कई बार धोते रहना आंखों में जलन को दूर करने का सबसे आसान तरीका है। इसके अलावा आप सूती कपड़े को पानी में भिगोकर अपनी आंखों पर रख सकते हैं। अगर आप लगातार काम करते हैं तो अपनी आंखों के बीच बीच में ठंडे पानी से धोते रहें। खीरा। आंखों में जलन होने पर आप खीरे को गोल काट कर अपनी आंखों पर रख सकते हैं। इसे आप कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक अपनी आंखों पर रखें। यह आंखों को ठंडक प्रदान कर थकान को दूर करता है और आंखों की जलन को दूर करने में मदद करता है। आलू। थकान के कारण होने वाली आंखों में जलन को दूर करने के लिए कच्चे आलू का इस्तेमाल घरेलू उपचार के रूप में किया जा सकता है। इसके लिए आप रात को आलू को स्लाइस में काट कर फ्रिज में रख दें और दूसरी सुबह इन आलू की स्लाइस का उपयोग आंखों की जलन को दूर करने के लिए किया जा सकता है। इसके लिए आप आलू की स्लाइस को आंखों पर रख कर लेट जाएं। ठंडा दूध। ठंडा दूध का उपयोग कर आंखों की जलन को दूर किया जा सकता है। इसके लिए आप ठंडे दूध में रुई को डुबोकर आंखों के ऊपर रख दें। इस प्रक्रिया को आप सुबह और शाम दोनों समय कर सकते हैं। गुलाब जल। धूल कण के कारण होने वाली आंखों में जलन की समस्या को दूर करने के लिए गुलाब जल का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लिए आप गुलाब जल की एक या दो बूंदों को आंखों में डाल सकते हैं। ऐसे करने से आंखों में मौजूद धूल कण बाहर निकल आएंगे और आंखों की जलन भी ठीक हो जाएंगे। एलोवेरा।
आँखों की जलन दूर करने के लिए एलोवेरा का इस्तेमाल किया जा सकता है। एलोवेरा जलन में जल्द ही आराम दिलाने में मदद करता है। इसके लिए आप एक से दो चम्मच एलोवेरा जेल लेकर उसे एक कप ठंडे पानी में मिला दें। फिर इस पानी में रुई को डुबोकर अपनी आँखों पर रख दें। इस प्रक्रिया को आप दिन में दो से तीन बार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हम घरेलू उपचार बताएं आँखों की समस्या का, जलन, सूजन, दर्द और आँखों का लाल होना। तो आप आलू, खीरा, एलोवेरा, गुलाब जल से आप अपने समस्या को दूर कर सकते हैं। ये घरेलू उपचार हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों। राधे राधे दोस्तों। जय राम जी की।